नमस्कार प्रिय दर्शकों, आप सभी लोगों का मैं ज्योतिषाचार्य मोक्षित अपने इस विशेष कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत करता हूँ। जब किसी भी व्यक्ति का जन्म होता है, बालक या फिर बालिका का जन्म होता है, तो उसके जन्म से पूर्व ही उसकी कर्म को लिख दिया जाता है, उसकी जन्म कुंडली को लिख दिया जाता है। और जन्म के बाद में सभी माता-पिता अच्छे ज्योतिषाचार्यों से अपने उस बच्चे का, अपने संतान का कुंडली का विश्लेषण करवाते हैं कि यह बालक कैसा होगा या फिर यह बालिका कैसी होगी, अपने परिवार के लिए कैसा रहेगा या आगे भविष्य में क्या करेगा। यह सभी प्रकार की जानकारियों को आपके जन्म लेने से पूर्व ही, जैसे ही आप माँ के गर्भ में आते हैं तो वह लिख दिया जाता है, आपका भाग्य लिख दिया जाता है। ऐसे में ही आप जब गर्भ में ही होते हैं तभी आपके बारे में यह पांच चीज़ें लिख दी जाती हैं। शास्त्रों में बताया गया है कि व्यक्ति जब माँ के गर्भ में होता है तभी उसके जीवन से जुड़ी हुई यह पांच चीज़ें उसके जीवन में लिख दी जाती है। तो बताया गया है, आयु कर्म वित्तंच विद्या निधनमेव च पंचैतानि सृज्यन्ते गर्भस्थैव ही देहिनः। यह कहा गया है, इसका तात्पर्य होता है आयु, व्यक्ति की आयु कितनी होगी, कर्म, उसका कर्म कैसा होगा, और वित्तंच विद्या निधनमेव च। इस श्लोक में बताया गया है कि आयु, व्यक्ति की आयु, कर्म, वित्तम यानी कि उसकी आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी, निधन और विद्या, यह जो पांच चीज़ें हैं वह अपने जीवन में विद्या को कितना अर्जित कर पाएगा और उसका निधन कब होगा, यह पांच चीज़ें जब आप माँ के गर्भ में होते हैं तभी हमारे बारे में लिख दी जाती है। और यह चीज़ें प्राणी के भाग्य में तभी लिख दी जाती है जब वह माँ के गर्भ में आते हैं। और इसीलिए कहा जाता है कि भाग्य में जो लिखा है उसे आप कभी भी मिटा नहीं सकते हैं। और कहते हैं आपके हाथ से तो कोई कोई भी वस्तु को छीन करके लेके जा सकता है, लेकिन आपके भाग्य में जो लिखा हुआ है उसे कोई भी छीन करके लेकर के नहीं जा सकता है। और इतना ही नहीं, आप कितने साल तक जिएंगे यह भी हमारे शास्त्रों में पहले से ही वर्णित कर दिया जाता है। यह सारी चीज़ों को आपके जन्म से पहले ही लिख दिया जाता है। और व्यक्ति को धन कब और कितना प्राप्त होगा, यह सभी प्रकार की, यानी कि उसके जीवन से जुड़ी हुई सभी तमाम तरह की बातों को पहले ही लिख दिया जाता है। और ऐसे में आप चाहे जितने भी कोशिश कर लें, आप अपने भाग्य से ज़्यादा कभी भी आपको प्राप्त नहीं हो सकता है। जितना आपके भाग्य में लिखा है उतना ही आपको लाभ की प्राप्ति होगी। और इसीलिए कहते हैं कि व्यक्ति को सिर्फ और सिर्फ अपने कर्म पर ध्यान देना चाहिए। अगर आपका कर्म अच्छा है तो निश्चित रूप से निस्संदेह आपको अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी और आपको जो भी चीज़ें की प्राप्ति करनी हो, इसके लिए हमें हमें कभी भी अपने कर्म को गलत नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप जैसा कर्म करेंगे वैसा ही आपको फल की प्राप्ति होगी। कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचना। आज के टाइम में व्यक्ति कर्म तो बाद में करता है, लेकिन फल की चिंता वह पहले कर लेते हैं। इसीलिए आपको सिर्फ और सिर्फ उतना ही फल मिलेगा जितना आपके भाग्य में लिखा हुआ है। नमस्कार।